लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दवाना मत दिए साथियों, विकास और परियावरन में संतुलन यह हमारी पुरातन परंपरा का एक एहम हिस्सा है जिसको हम आत्म निर्भर भारत की भी ताकत बना रहे हैं जीव और प्रतूति के रिष्टे का संतुलन, व्यस्टी और समस्टी का संतुलन, जीव और शीव का संतुलन हमेशा से हमारे सास्त्रों ने हमेशा खाया है हमारे यहां कहा गया है यत्पिंडे तद ब्रह्मांडे यत्पिंडे तद ब्रह्मांडे, यानि जो पिंड यानि जीव में है वही ब्रह्मांड में है हम जो भी अपने लिए करते हैं उसका सीधा असर हमारे परियावरान पर भी पढ़ता है इसलिए अपने रिसोर्सिस की एफिशन्सी को लेकर भी भारत के प्रियास बढ़ रहे हैं आज जो सर्कुलर एकोनॉमी की बात हो रही है उसमें ऐसे प्रोडक्स और ऐसे प्रोसेस पर फोकस किया जा रहा है जिन में संसाधनों पर कम से कम दबाव पड़े सरकार ने भी ऐसे ग्यारा खेत्रों की पहचान की है जिससे हम आधुनिक टेक्नोलोजी के माध्यम से संसाधनों को रिसाइक्ल करके सदुप्योग कर सकते हैं वेश्टु वेल्थ यानि कचरे से कंचन अभ्यान पर बीते कुछ वर्षव में काफी काम हुआ है और अब इनको मिशन मोड में बहुत तेजी से आगे बढ़ाये जा रहा है गरों और खेतों से निकला कचरा हो स्क्रैप मेटल हो लीथियम आयन बैटरीज हो ऐसे अनेक शेत्रों में रीसाइकलिंग को नई टेक्नोलोजी के मादम से प्रोचसाइद किया जा रहा है इससे जुड़ा एक्शन प्लान जिसमें रेगुलेटरी और डेवलप्मेंट से जुड़े सभी पहलू होंगे इसको आने वाले महलों में अमल में लाया जाएगा